हेलो एब्रीबरन माइनेम इस श्रवानी जादॉन वेलकम बैक और टॉप ट्रेंडिंग शीकी हम आपके लिए कर आए हैं एंटीपीसी के जो आपका CEN01 2019 में जो exam schedule थे और जो conduct हुए थे आपके 2022 में उसका ये first shift का आपका exam paper है उसको swap कराने वाले हैं level 5 का तो start करने से पहले आप देख सकते हूं कि कुछ बच्चों के comments आते हैं कि मैं आप latest questions लेका आई हैं तो इसलिए मैंने इन सब को रखा है कि आप इसे समझ सको कि ये latest questions ही हैं आगे बंडे से पहले मैं आपको बताना चाहती हूं कि अगर आप किसी भी exam की preparation कर रहे हो और अगर आप seriously उस exam की preparation कर रहे हो तो आपको mock test या PYQ का आपको importance पता होगा कि कितना important है इन दोनों को लगाना जिससे कि आप अपनी preparation को जान सकते हो कि आप कहां better हो कहां आपने analysis कर सकते हो तो इस तरीके से आप वो एक air का pass pro लेना चाहिए और उसके लिए अगर आप उसपर better discount चाहते हो या तो आप TTG के coupon code को use कर सकते हो कुछ बच्चों के comments आते हैं कि मैं थोड़ा लेंदी कराते हो अच्छा मैं start करने से पहले एक बात कहना चाहते हूं इस आप mature audience की तरह सुनिएगा इस चीज़ को अगर आप बताईए अगर मैं इसको लेंदी कराती भी हो एक दो इस्टेप जादा हो जाते हैं बाकि शॉट step by step को चीज़े मिल सकती हैं और मैं अगर दे सकती हो कि दू-3 step मुझे बढ़ाने में को problem है नहीं तो आप बताईए उन बच्चों का loss होने से अगर बच जाएगा तो इसमें को problem की बात तो है नहीं और अगर किसी को नहीं लगता कि हमें इतना short पढ़ने की ज़रुरत है त तो प्रीज वो मुझे बच्चे बताईएगा comment box में कि आपको थोड़ा सा lengthy, लेंदी अंदर से कुछ लेंदी नहीं होता मातना मैं बताऊंगे आपको बीच बीच में कि किस तरीके से थोड़ा सा ये lengthy हुआ किस तरीके से sort हो सकता था अगर आपको लगता है कि हमें इतना ही चाहिए जो करारी विजीए ठीक है तो उस चीज को बतादीजेगा आप देखिए ये आपका नब है ये आपका दे रखा है नब है लीटर मातना में दूद और पानी का अनपात है आपका चार अनपात एक क्या है चार अनपात एक दूसरा एक मिस्रड आपको दे रखा है दूसरा एक मिस्रड और आपको दे रखा है वो क्या दे रखा है आपको तीन देशियो दू तो दोना मिस्रडों के दूद और पानी की मातराओं का अंतर, दौन मिस्रडों में दूद की मातराओं का धनात्मक अंतर बताईए, तो आपको धनात्मक अंतर पूछा है, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, आप करोगे, आप कहोगे मैं first solution दीजिए, first solution होगए ये, आप कहोगे कि उसमें यह मिल्क और जो ratio है, milk और water का ratio है, वो है 4 ratio 1, यानि कि 5 आ जाएगा ratio में, लेकर अगर quantity में बात करें, तो यह 19 चला जाएगा, तो यह हो जाएगा 18, ओके, अगर हम second solution की बात करें, तो यह कितना हो जाएगा, 3 ratio 2 हो जाएगा, जब यह 3 ratio 2 हो गया, तो यह भी 5 unit आएगा, और आप देख सकते हो, कि यह भी आपको 90 liter का ही दे रखा है, यह 90 था और यह भी 90 है, तो यह भी 90 liter में आ गया, तो आपको क्या हो जाएगा, यह 18, इसकी value 18 आ जाएगी, ठीक है, अगर इसकी value 18 आ गई, तो आप दो तरीके हैं, इसको long करने का, क्या हो जाता, मैं long कैसे करती, मै यहाँ पर क्या करती, मैं यहीं पर multiply करती, यहाँ पर करती, 72 आ जाता, यहाँ multiply करती, 56 आ जाता, लेकिन अब मैं इसको short करना चाहूँगी, तो मैं इसको कैसे short करूँगी, मैं कहूँगे, बेटा देखो, आपका दूद का ही तो अंतर पूछा है, दूद का तो difference लिखोगे difference लिखोगे आप, और आप क्या करोगे, आपको पता है कि पहले बाले में 18 दे से 4 था, तो 18 multiply by 4 आएगा, एक minute की value है यह, और minus करना पड़ेगा, 18 multiply by 3 से, तो 18 अगर आपका common आ गया, तो 4 minus 3 हो जाएगा, यह 18 हो गया, यह 1 हो जाएगा, तो 18 लीटर आपका आ जाएगा, यह हो गया, आपका short में, अगर मैं इसको थोड़ा से लोग करती, तो मैं क्या करती, इसका यहाँ multiply करके दिखाती, तो यह 72 हो जाता, और यह होता, तो इसका क्या हो जाता, इसमें multiply आप 18 का करते, यह, यह कितना रुखता, क्या हो जाएगा यह, यह हो जाता, और जब आपको इसका minus करते, 72 minus 54 करते, तो यह भी 18 ही आता, तो एक तरफ तो हमने उसका difference इस तरीके से ले लिया, एक तरफ तो हमने difference इस तरीके से लिया था, short में यह कर दिया, long में आपको multiply करके करना पड़ता, पर बात तो वही आती, ठीक है, इसका option क्या है, option number one है इसका answer, आपके पास question number two है, आपके पास है 6y square minus 13y plus 6 equal to 0, तो समय करके दो भूलों का गुड़न खंड आपको ग्याद करना है, सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि गुड़न खंड होता क्या है, वह होता है आपका c over a, यह है आपका formula, ठीक है, आप alpha plus beta का formula भी अगर आप देख लो, तो वह होगा, आपका minus की b over a होता है, इसका पूछा नहीं है, बस हमने आपको लग से बता दिया, यह आपका अगर general equation की बात हो, तो हमें किस से compare करना, a x square plus b x plus c से compare करना है, आपको अगर इस तरीके से देखा जाए, तो इसमें a की value क्या हो जाएगी, 6 हो जाएगी, a की value क्या हो गई, 6 हो गई, और b की value minus की 13 हो गई, जबकि इसकी ज़रुवत नहीं थी, इसके लिए हम निकाल रहे हैं, 6, c की value क्या हो गई, 6 हो गई, अगर alpha plus alpha into beta आपको बताना है, तो c आपका 6 हो गया, a आपका 6 हो गया, alpha beta क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, इसको आप बताओ, ये हो जाएगा minus, और minus के 13 b की जगा है, तो minus 13, और a की जगा क्या हो जाएगा, a की जगा 6 हो जाएगा, तो ये 13 upon 6 आजाएगा, तो ये ही तो टाइप के question आपको मूलों से पूछता है, जो मैंने दोन आपको clear करा दिए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आपको दे रखा है कोई बृत है, उसकी जीवाघ है, a, b, c, d, बृत के बाहर इसरत बित्व, एफपर तेछेदिए करती है, अगर मैं आपको ब्रत बना के दिखाऊओं, सबसे पहले ब्रत हो गया, उसकी जीवाएं, a, b, c, d, दोनों ही आप पर तेछेदिए करती है, बाकि आपको A, B, F और C, F की value दे रखी है, आप क्या हो है, C, D की value आप से पूछी है, तो आप क्या करोगे, दो G, Y बनाओगे, और ये F पर प्रतिच्छी रित करती है, और ये क्या है, A, B, ये क्या है, C, D, अगर आपको value given है, कुछ-कुछ, हम इसको सब को लिखते हैं, क्य हम A, F की value 12 दे रखी है, ये आपकी 12 हो गई, आपको B, F की value 4 है, यहां से यहां तक 4 है, और एक value आपको नीचे से क्या दे रखी है, C, F दे रखी है 16, ये total आपकी 16 हो गई, पुछी है, आपको ये पूछा है, इसकी value X माल लो, ओके, इसकी value अगर X माल लोगे, अच्छा ए पीवी पिंक कनर से दिखाते हैं, एक formula आपका होता है, कि आपको whole पर जाना है, multiply by ये छोटे पर आना है, ऐसे ही पहले आपको whole पर जाना है, multiply by छोटे पर आना है, ये आपका formula होता है, इसका मतलब है, formula आपका होता है, आपका होता है, आपका होता है, आपका होता है, आपक cf, total, multiply by, df, df, आप कहोगे मैं हमें df, हमें निकाला cd है, हमारा df आएगा, इसको y माल लो, इसको क्या माल लो, y माल लो, ठीक है, अब हम solve करते हैं, af की value कितनी थी, 12 है, df की value कितनी है, उपर show हो रही हो भी, bf की value, आपकी 4 हो गई, bf की value क्या हो गई, आपकी 4 हो गई, आप कहोगे cf की value क्या है, cf 16 है, और आपको df की value, जो कि अपने y मानी है, df की value y मानी, df लिख लो, तो 4 से 4 वर जाएगा, यह 4 से 3 वर जाएगा, यानि कि जो y की value है, वो 3 आ गई, अगर मैं कहूँ के cf है, cf total हो गया, total में से अगर आप df भटा दो, cf में से अगर आप df भटाओ, cf क्या होता है, cd plus df, df की value कितनी आई है, अब कितनी आगई, cd की value आप से पूछी है, cd की value आप से, cf की value 16 हो गई, और cd की value आप से x पूछी है, यह आप कितनी निकली, x की value क्या आजाएगी, 13, यहीं आपका है answer, ठीक है, यहीं आपका क्या है, answer है, जो हो जाएगा आपका 13, 13 will be your answer, ठीक है, आगे चलते हैं, एक चीज और थी, जो मझे डिसकस करने थी, कुछ बच्चों के comments आते हैं, क्या अच्छा नहीं बढ़ा रहे हो, और मजा नहीं आया, तो मैं एक चीज पर पूछना चाहते हूँ, आप सभी एक educated audience हो, हम ऐसा तो नहीं कोई reels बना रहे हैं, कोई भी आ रहा है, उसमें कुछ comments करके जा रहा है, मैं आपसे उमीद करती हूँ कि आप अगर इस NTPC के, या कोई भी exam के preparation कर रहे हो, अब तभी यहाँ आए हो, और अगर आप तभी यहाँ आए हो, तो आप struggling phase में हो, मतलब आप कुछ चाह रहे हो life से, तो आप किसी दूसरे, किसी इंसान को कैसे criticize कर सकते हो, कि मतलब अगर आप उसी phase में हो, मैं उसी phase में हो, और हम एक दूसरे को अगर criticize करें, या आप मुझे कर दो, मैं मेरे अंदर यहाँ आजाए कि ठीक है, मैं अच्छी teacher कभी बन ही नहीं पाऊंगे, तो मेरे mind में यहाँ आ गया, तो आपको नहीं रखता कि आप एक मेरा career ruin कर हो, या मेरे mind में गलत चीज़ डाल रहे हो, as a human क्या यह चीज़ अच्छी है, और सबसे बड़ी बात मैं यह कहना चाहती हूँ, कि अगर मैं आपके रितनी बड़ी PDF बनाती हूँ खुद से, मैं यहाँ आ रही हूँ, content prepare करती हूँ, अगर आपको उसमें कुछ पसंद नहीं आ रहा, तो मत like करो, पर कम से कम ऐसे comment तो मत करो ना, कि वो चीज़े मेरे mind में बैठ जाए, जो मैं अपनी personality या अपनी identity पर question mark लगा दू कि कहीं ऐसा तो नहीं, मैं कर ही नहीं सकती, तो यह चीज़े मुझे लगता है, as a human ठीक नहीं है, बाकि अगर आपको कोई problem है, तो मत आप देखें वीडियो एक तो यह option है, या एक option है कि मैं अच्छे से बता दो कि मैं आप में यह problem है, आप इस चीज़ को ऐसे ठीक करनो, तो क्या मैं teacher बनना चाह रही हूं, तो उस जो चीज़ आप बोलो कि इस पर काम नहीं करोंगी, क्या, आप इस चीज़ को सोच के देख आप देखें, आप देखें, यह है आपका संक्या 30 से विभाजित है, इसमें से कौन सी संक्या है, जो 30 से विभाजित होगी, तो 30 क्या होता है, 3 multiply by 10 होता है, 0 से 0 कट गया सब, अब 3 से विभाजित हमें देखना है, तो हम क्या कर सकते हैं, 3 से, अगर हमें यह देखना होता ह चाहती हूं कि कोई भी चीज अगर 3 से है 3 से कट रहा है तो ये 3 से कट गया ये भी 3 से कटने वाला है तो इनको देखो 4 औ 5 नौ होता है ये तो 3 से पूरी नबर है न वो 3 से कट जाएगा बाकि और को भी चेक करते हैं 3 4 5 6 देखो 3 तो कटी जाएगा 4 5 6 साथा 9 ये 9 हो गया य क्या 2 3 से कट जाएगा नहीं कटेगा 2 1 3 ये 6 हो जाएगा बच्चे का 4 क्या 4 3 से कटेगा नहीं कटेगा ये हो 4 और 5 नौ ये तो कट जाएगा ये भी कट जाएगा 7 बच्चे का 7 3 से कट जाएगा नहीं कटेगा इसका मतलब है कि आपका जो option number 1 है न उसका ही एक unit digit आपका क तो है इसने ज़्यादा शौट क्या करा होगे पर किसी-किसी question में explanation करना जरूर ही होता है जिसे कि आप वहां अटको ना एक पच्छेक बहुत अच्छा comment था कि इतनी short tricks मगा याद भी नहीं रहती है end of the time basics ही काम आते हैं ठीक है यह देखिए आपको 2.156 की सब्दी रखा है और आपको find करना है कि इसमें आपको आपका बहुलक और मादेका का अंतर find करना है सबसे पहले अगर बहुलक की बात करें तो आपको कौन सा ऐसा नंबर है जो repeat mode पे है mode mode क्या होता है mode होता है आपका जो नंबर आपका two times मतलब एक तरीकी समय जादा बार आए तो one तो सब ही आती है या तो two times है या two times से जादा बार आए तो यह आपका mode हो गया यह हो गया आपका बहुलक बहुलक हो गया आपका 31 अगर यह 31 हो गया है तो आपको मादेका पता करनी है मादेका क्या होगी मात्य का आपकी होगी जो आप इनको आपको क्या है असेंटिंग ओर्डर में अरेंज करना पड़ेगा तोटल नमबर कितने है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आन, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदर, पंदर, सुल, सत्रा आपकी एन की वैल्यू 17 है एन की वैल्यू क्या है, आपकी 17 है जो की क्या है, एन की वैल्यू 17 है तो यह ओड है, जब भी यह ओड होती है तो हम क्या लिखते हैं, फॉर्मला मारा होता है एन प्लस 1 अपॉन 2 एन प्लस 1 अपॉन 2 की वैल्यू जो आएगी वो ही 17 प्लस 1 यानि कि 2 यानि कि यह हो जाएगी 9 यानि कि जो 9 नमबर आएगा इस सीरीज में वो आपके मत देखा होगी ठीक है क्योंकि मिड़ वाला नमबर होता है तो आप देखे क्या हो जाएगा इसमें यह हो जाएगा 1, यह हो जाएगा 2 3, 4, 5, 6 यह हो जाएगा 7 यह 8, यह 9 यानि कि आपका जो मादेखा है वो क्या है मादेखा हो गई आपकी 14 मादेखा अगर 14 हो गई तो आप से पूचा है अंतर तो 31, 31, 14 यह आपका अंतर होगा डिफ्रेंस होगा किस-किसका बहुलग का और आपका किसका मादेखा का जो क्यों हो जाएगा 17 और 17 आपको आपसन अमरी है तो आपका आंसर क्या आगया 17 मादेखा निकालनी थी और आपको बहुलग निकालना था उन्दोलों का आपको डिफ्रेंस पता करना था देखिए कोशन बहुत अच्छा है अगर आप इसको ध्यान से देखोगे इस कोशन को आप देखिए आपको कॉसिसके कुछ भी वैल्यू है इसको ठीटा मान सकते हो और फिर कॉसिसके ही है उपर पर आपको पता है कि साइन इसके ठीटा और अगर कॉसिसके ठीटा जब करते है तो उसकी वैल्यू क्या आती है यह आपको पता है यह अगर आपको पता है तो आप क्या कर सकते हो आप कहोगे मैं इस कॉसिसके ठीटा को कॉसिसके ठीटा ही रहने दू आप ठीटा की जगह क्या है यह 45 यह प्लस ठीटा इसको यही रहने दो, और आप क्या करो, इसको socialist की theta ही रखो, पर आप इसको 90-45-theta, आप यह कर दीजिए, पर नीचे है आप उनकी value, put कीजिए, सबसे पहले को 6, 30 क्या होता है, sin 30 का उल्टा होता है sin 30 क्या होता है sin 30 क्या होता है sin 30 होता है आपका 1 upon 2 1 upon 2 का आप उल्टा करोगे तो 2 आएगा और 2 का स्केर करोगे तो 4 आएगा multiply हो जाएगा sin 45 क्या होता है sin 45 होता है 1 upon 2 अगर इसका स्केर करोगे तो 1 upon 2 आएगा ये 1 upon 2 आ जाएगा, minus x के 30 क्या होता है, cos 60 का उल्टा होगा, cos 60 क्या होता है, 1 upon 2 होता है, इसका उल्टा करोगे, इतर 2 होगा, अब 2 का square करोगे, तो 4 हो जाएगा, ये 2 से 2 कट जाएगा, आप ही देखे, इस equation को हमें किस तरीकी से solve करना है, आप कोगे, मैम, आप जो cos 60 के 45 प्लस ठीटा कर रहे हो, उसको ऐसा ही रहने दो, cos 60 के 45 प्लस ठीटा, इसको इस तरीकी से रखो, जो हमने next solve किया है, आप बताएगे, ये 1st quadrant की बात हो गई, और 1st quadrant में क्या होता, और 90 और 270 जो होते हैं, अगर ठीटा से पहने हैं, तो 90 मानस ठीटा, 90 प्लस ठीटा, ये सब जो होता है, ये क्या करते हैं, अपनी बैरी चेंज करते हैं, sin को किस में चेंज करते हैं, cos को किस में चेंज करते हैं, sin में, तो ये cos के θटा ही क्या हो जाएगा ये हो जाएगा sin square 90 minus θटा 90 minus 45 क्या होता है 45 और minus minus क्या होगा plus θटा ठीक है और ये क्या हो जाएगा 2 minus 4 यानिके minus के 2 ठीक है अब इसको नीचे solve करोगे तो क्या होगा आपको पता पढ़ चुका है ये cos square के अंदर एक ही जैसी चीज है तो ये इस तरीके से total को θटा मान सकते हैं इसको भी θटा मान सकते हैं तो ये हो जाएगा cos square theta plus sin square theta plus sin square theta इसकी value क्या होती है 1 होती है तो 1 upon minus के 2 यही आपका answer हो जाएगा 1 upon minus 2 यानिके minus 1 upon 2 क्या हो जाएगा minus 1 upon 2 यह आपका answer हो जाएगा यह दे रखा है आपको question अच्छा question है easy है पर अच्छा है आप देखिए कि ब्याज की करना पासिक चक्करवदी आधार पर करने पर चक्करवदी को ध्यान रखना है एक धतासिक निश्चित ब्याज की तरपर तीन वर्स में 625 हो रही है suppose आपका principle पी है और अगर आप इसको three year में क्या कर देते हो 625 कर देते हो और उसके बाद यह चार साल में यह दरजाजी कितनी हो रही है 675 हो रही है तो यानि कि एक साल के difference में कितनी हो रही है 50 रुपे बढ़ गई अब बताइए अगर तीन साल बाद कोई भी पैसा है तो क्या वो principle का काम नहीं करेगा पर fourth year जो चौथी साल होगी इसके लिए principle का काम करेगा यानि कि जो 50 रुपे पर आप 650 रुपे वो 50 रुपे अगर पा रही हो और 100 से multiply करोंगे तो पच्ची दूनी पचास और पच्चीस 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 चौका सो ये 8% आजाएगा तो क्या यही रेट नहीं होगी यही रेट होगी आपने 3 येर के लिए कुछ पैसा आया आपके पास 4 येर का कुछ पैसा है जो difference आयो 50 आया आपने का यह difference 50 है और 650 से मुझे divide देना है और अगर यह इसको swap करोंगे तो 1% आजाएगा क्यों क्योंकि यह जो पैसा था amount था for 3 येर जो 4 साल के लिप जाएगा तो principle का का काम करेगा बस इतना याद रखना था उससे हमने इसको rate को निकाल दिया ठीक है देखे यह एक रिल गाड़ी आप कहोगे मैम आप easy questions लिके आयो तो बिटा यही questions आयो हुई है ऐसा हो सकता है इस सबसे easy हो but ऐसा नहीं है कि मैंने easy उठाया है ठीक है एक रिल गाड़ी है उसकी dispense आपको दे रखी है 57.6 दे रखी है और आपको जो इसको क्या लिख सकते हो आप देखिए आपसे पूछा है 48 minute में तै करती है इसकी चाल बताईए meter per second में चाल पूछ रहा है इसका मतलब है जो आपको kilometer में है इसको meter में change करना पड़ेगा तो 57.6 है इसका 100,000 से multiply कर दो यह meter में आ गया यह आगया 5, 7, 6 और यह हो जाएगा double zero यह meter है ठीक है अब आपको पूछा है कि time क्या है time आपका 48 minutes है minute है minute को second में change कर दो 48 multiply by 60 अब आपसे speed पूछी है तो speed क्या होती है distance upon time होता है distance 5, 7, 6, double zero है और यह 4, 8, 60 है इसको सौर करते है यह हो जाएगा यह कितनी बार जाएगा 86, 48, 56, 56 और यह हो जाएगा आरदुनी 16 और 6, 12 और यह 12, 5 और 5 से 120 यानि कि 20 आजाएगा 20 आगया आपका answer 20 answer है आपका आपसको देखने यह जाएगा कुछ नहीं था easy question था इस question को देखे यह अच्छा question है इसको आप दिमाग में रख सकते हो लाइक अच्छा question है यह important मान सकते हो इसको करने में कुछ बच्चों के लिए problem आ सकती है हर बच्ची की बाद हम नहीं कर रहे हैं यह A और B है आपसको देखा है A प्लस B हैना 100 unit काम माल देते हैं उसका तो इसने कहा है कि A किसी कारे को 12% भाग को मतलब टोटल भाग अगर इतना unit है तो उसके 12% भाग को कितना कर रहा है 12% भाग को कर रहा है 15 समय में तो A और B निर्धाय समय की पूरी अबधी तक कारे करते हैं मतलब जो time unwanted है उस time तक ही काम करते हैं किसी कारे पर पूरा हो जाता है और कारे समय पर पूरा हो जाता है B कारे का कितना भाग पूरा करता है तो आपको B पूछा है B का B से की efficiency पूछी है एक तरीके से B कितना काम करेगा टोटल वर्क में आप यह देखिए A प्लस B अगर 100 unit काम कर रहे है suppose total जो suppose total time जो है जो total time है वो 100 R ही है वो क्या है 100 R है अब आपको दे रखा है कि जो A है वो क्या कर रहा है 12% काम कर रहा है अब इसका 100 unit का 12% क्या होगा 12 unit होगा तो यानि कि 12 unit काम करता है और time कितना लेता है जो time है total time उसका 15% यानि कि 100 का 15% कर रहा है यानि कि कितना कर रहा है 15 गंटों में कर रहा है 15 गंटों में कर रहा है अब बताओ इस चीज को मैंने वो धरगी समझा दिया कि कैसे हो गया किसी के लिए तो easy हो गया उसको नहीं पता हो 15 है तो मैंने कर दिया हो घर के लिए अब ए है ये ये क्या कर रहा है 15 गंटे में कितना कर रहा है 12 unit काम कर रहा है तो अगर इसका मैं पूछे को 100 जो पूरा total है 100 unit काम है तो उसको कितने time में करेगा तो ये क्या हो जाएगा ये 312 और 515 और ये 25 ये हो जाएगा 125 यानि कि 125 गंटे ले रहा है A क्या कर रहा है पूरा काम करने में 125 गंटे ले रहा है और total अगर मैं बोल रही हूँ कि A क्या कर रहा है और जो A प्लस B है वो दोनों मिलके कितना ले रहे हैं वो 100 घंटे ले रहे हैं ठीक है और अगर आपको मैं इस तरीके से कर दूँ या फिर मैं यह करूँ इस चीज को यह है टाइम टाइम है यह टाइम है यह और यह कितना होगा 25 चोग को 25 पन 125 तो efficiency क्या हो जाएगी 4 और 5 हो जाएगी यानि कि A की अगर total काम total 5 efficiency है दोनों की मिलके और A की 4 है तो B की efficiency कितनी होगी 1 होगी B की efficiency आपने अगर 1 निकाल ली तो total जो total है मतब एक तरीके से इसकी efficiency 1 हो गई और total यह एक तरीके से 5 काम करते हैं तो कितना हो गया, यह 20% हो गया, यानि कि जो B है, B जो करेगा, कितना है, 20% तो 20% will be your answer, क्या हो जाएगा यह 20%, 20% काम कर रहा है यह, 20% Next question पर चलते हैं यह बहुत अच्छा question है, आप देखें इसको, एक निश्य धर्रासी 1% साधार ब्याज की तर पर, 7 वर्स में इतना हो जाती है, यदि बार्चिक साधार ब्याज की तर, एक प्लस 4% हो, तो 7 वर्स में धर्रासी 25917 होती है, निवेश की गई धर्रासी ग्याद कीजिए, आपने कहा कि, मैंने कहा कोई भी धर्रासी हो, 7 यह अगर टाइम ने रही है, और एक परसेंट की रेट पर, तो वो कितनी हो रही है, वो हो रही है, 22494 हो रही है, अगर मैंने बोला, कि अगर यही आपकी जो रेट एक्स थी, अगर आप और इसमें 4 एड कर दोगे, पर वही टाइम वही रहेगा, और आपका जो पैसा था, वही वही है, वही धर्रासी, तो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 25917 हो जाएगा, ठीक है, अगर मैं आपसे इ 9 6% के हिसाब से, पर यह 48 परसें्ट है, यह एक्स था बढ़ गया, आपकोतो हुगा यह रेट में एक्स्टर बढ़ा है, हमारी रेट को बढ़ाने से, जो हमारा 4, जो बढ़ रहा है यह 7 के लिए, वहारा 28 के लिए 2 MIN 1 2 toutes बढ़ जाएगा, पर अगर इसके हिसाब से देखो 9 गटाऊगे 9 10 11 ये 2 आ जाएगा और यहां पर कितने बचेची यहां पर यह है यह होगा 4 पर फिर ठीक है और आपका कितना आजाएगा है यहां जाएगा यह फिर य Kerry तो खेलेन जयहां ऑपनारी 7 है और यह बहुंड सकथीन पून सब्सक्राइड कर दकाए और यह 3, यह 9, 10, 11, यह 2 हो जाएगा, यहाँ हो गया एक कम, यहाँ हो गया 4, और यह हो जाएगा आपका 3, यह 3, 4, 2, 3 है, अब यह किसकी value है, यह 20% extra होने से, आपकी value क्या हो गई, 3, 4, 2, 3 हो गई, ठीक है, अगर यह 28% की वज़े से होई है, तो 1% क्या होगा, आपको गई, 1%, 3, 4, 2, 3, आप इसको divide मिरे जाएगे, 28% को, आपको गई, अगर यह 100% value पूछे, हमके 100% value क्या होगी, तो इसका 100 से multiply हो जाएगा, यह 7, 4, 28 हो जाएगा, यह 7 से कटेगा, 7, 5, 7, 4, 28 हो गया, 28 और 2, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, और 8, 7, 56, और 9, 63, यह 497 हो जाएगा, 497 का multiply आप कर रहे हो, 4 से 25, यह 25 आजाएगा, तो आपको जो 4, 9, 5 दे रखा है अभी, यह है आपका 4, 9, 5, इसको आप क्या कर रहे हो, बच चीशते करोगे, आप इसमें unit digital sum लगा के दिखते हैं, यह हो जाएगा, यह 7, 9, 10, 11, यानि कि 2 हो जाएगा, 7, 9, 10, 11, यानि कि 2 हो जाएगा, यह 14 हो जाएगा, यानि कि 5 आना च 5 आना चाहिए, आप देखिए, इसको देखिए आप 2, 1, 3, 4, 4, 5, 9, तो 7 आएगा, यह 7 हो जाएगा, यह 9 हो जाएगा, यह 9 हो जाएगा, यह नहीं हो सकता, और 2, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12, यह 3 आ गया, हमने साथ कोई मिस्टेक कर दी है इसे, यह हमारा 3, 4, 2 थी था ना, इसको हमने किससे डिवाइड कर रहे थे, हम 7 से कर रहे थे, तो 7 चोकट ठाई, और 7 चोकट है, और 7 चोकट है, उन्टी तीस, इकती है, यह हो जाएगा, 62, और 7, 8, 56, यहां पर 8 होना चाहिए था, 56 हो जाता, यहां 5, 6, और फिर आपका कितना बच्चा, बच्चता है, यह हो जाता, 4, और 7 त्रेसर, यानि कि 4, 8, 9 आजाता, जो हम यह 4, 8, 9 होना चाहिए था, यह होता, 4, 8, 9, 4, 8, 9 होता, यहां भी आपका, यह क्या होता, 4, 8, 9 होता, multiply by 2, 5 होता, तो क्या होता, यह 7 हो गया होता, और यह 8, 9, 10, 11, 12, यानि कि 7, 21 का, आपका जो डिजिटल सम था, तीन आना चाहिए था, आप अगर अपने options में जाओगे, तो डिजिटल सम किसका तीन मिलेगा, आपको डिजिटल सम सिर्फ एक option का तीन मिला है, जो कि है option number first, और option number first ही आपका इसमें यह होता, option number first इसका answer होता, इसका डिजिटल सम क्या होना चाहिए तक लिए, जो हमने यहां mistake की है, वो है, 479 है आपका, इसको, क्या करोगे, 489, क्या करोगे इसको, 489 करोगे, ओके, आगे बढ़ते हैं, आपको दे रखा किसी घं के प्रत्य किनारी की लंबाई 2.6 है, घं का पूर ट्रस्टिये चेतरपल ग्याद कीजिए, तो घं है, हमारा घं का चेतरपल क्या होता है, यह होता है, 6a square होता है, a क्या दे रखा है, side दे रखी है, जो कि 2.6 दे रखी है, 6, और यह होजाए अगर 2.6, multiply by 2.6, ठीक है, आप क्या करोगे, 26 को आप ऐसी रिखो, 26 क्या होता है, 676 होता है, कितना होता है, 676, यह क्या होता है, 26 का square होता है, आपको 2 point के बाद 0 है, यहा और यह हो जाएगा 4056, 40.56 आपका अंसर आजाएगा, तो 2 संक्यावाद पॉइंट है, तो 2 संक्यावाद पॉइंट यहां भी आ जाएगा, ठीक है, इसमें कुछ नहीं था, आपको दे रखा है, आर उसी को किसी संक्यावाद, मैं 2.4 से मल्टिप्लाइ करती, करना चाहा रही है, लेकिन वो कर क्या देती है, 4.2 से मल्टिप्लाइ कर देती है, यह दो उसे प्राप्त पॉइंट पर 65.1 मिलता है, यह है आपका 65.1 मिल रहा है, तो आपसे पूछाए, तो उसे को देट पर के रूपर क्या प्राप्त में चाहिए तो इसकी वेल्यू आप से पूछी है, यह आपको गिवइन है, आप एक काम कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो, आपने कहा कि जो 4.2 है, हम 4.2 मान रहे हैं, और जिसकी इसी की value 6.5.1 आ रही है, तो 1 unit की value कितनी आ रही है, 6.5 और 1 हो जाएगी, और 42 हो जाएगी, क्यों? क्योंकि एक एक संख्या के बाद ही तो point है, तो बहुत जाएगा, ठीक है, आप इ 3 से दो, 3 जो निच है, और ये हो जाएगा, 3,1,3,7,1,2, और ये हो जाए सट, 12, 7,1,7 वी,7,7 और 7 जोनिचोओदर, यानि कि ये कितना आ गया, 1 unit की value कितनी हो गई, 31 अपॉन 2 हो गई, एक यूनिट की बैलू कितनी हो गई ये कितनी हो गई थर्टी, वन अपॉन टू हो गई अब एक यूनिट की बैलू कर इतनी है तो हमें किस की पूछी थी हमें पूछी है जो सबसे पहले बैलू क्या थी सबसे पहले बैलू थी आपकी 2.4 2.4 की बहले कुछी है न, 2.4 से आप क्या करना है, 31 का अपॉन क्या है, 31 अपॉन 2 में भी, या 31 अपॉन 2 आपको गिविन है ये, ये 31 अपॉन 2, तो क्या हो जाएगा, ये 2 से 2.4 हो गया और 31 अपॉन 2 है ये, तो कितना हो जाएगा, 1.2 का आपको गना है 31 में मल्टिप्लाएग, तो आप 30 इसको करके देखिए, बारे का 31 में कर दीजिए, बारे एकन बारा, एक दू, एक हो गया, बारे चोगा 36 और 37, ये हो जाएगा 37, 37, 37.2, तो देखो, एक संख्या के बाद, पॉइंट है न, उपर, हमने भी उसको कट नहीं किया, तो जो 37 है, आपका 37, और ये हो जाएगा, पॉइंट, 37.0, ये आपकी बैडियू आ गई, 37.20, और जो कि option नमबर आपको कौन सा मिल रहा है, इसमें, option नमबर आपको मिल रहा है, इसमें, option नमबर बन, क्या है, ये, option नमबर बन, ये ही आपका answer है, समझ में आ गया, 4.2 की बैल्यू 65.1 है, इसमें से हमने एक यूनिट की बैल्यू निकाली, और उसे एक यूनिट की बैल्यू को, हमने जो पूछा था, जो first था, 4.2, उसमें एक यूनिट की बैल्यू को multiply कर दिया, जिससे के हमारा answer आ गया, इसको देखुआ, ये है आपका 0.82, 0.802, ये इस तरीके से आपको नमबर दे रखे, मैं सबसे बड़ी संख्या, इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, 0.8, 0.8 सम में है, ये तो हो नहीं सकता, 0.0 आ गया, ये तो होगा नहीं, अब इसमें से आप देखो, 0.8 के पर 2 है, ये 0 है, ये तो होगा नहीं, 2 आ रहा है, यहां 5 आ रहा है, ये सबसे बड़ी सं और यह 2 यह तो बहुत ही ज्यादा हो गया यह हो गया 0.03 हो गया आपको इसमें इसमें मुट्लिप्या कर दू यह 5 15 और आपका त्यार चौक 25 यह 25 और आपको चार संखा के बाद पॉइंट था तो एक संखे बढ़ानी पड़ेगी तो 0.0255 0.0255 यह आपको ऑप्सन हो जाए यह आपको पॉश्च्टे इसमें है आपको है कि 22.5 है का 32 ट॥ा फरसन कितना हो जाएगा 32 अप उपन हंड्ड़़ हो जाएगा 100 से और माइनस का हो जाएगा 2 अपन 3 और आपका 512 क्या होगा क्यू उसका क्यूब यह पूचा है आपका इसका मतलब है यह 8 का पावत ही होता ह और उसका पावर भी आपको क्या दे रखे एक बटे तीन दे रखे तीन से तीन कट जाएगा तो आठ आ जाएगा यहां यहां पर क्या होगा एक क्या होता है नौ का इसके नौ हो जाएगा यहां और यह हो जाएगा आपका वाई आपको क्या करना है तीन से यह कट कर देना है और यह आ जायेगा आपका अगर मैं कहूं很好 आपसे से ख़टाना है तो यह जिरू आ जायेगा और यह क्या होगा पच्ची चौका आठ नो पच्ची आठ नो वर पच्ची चौका देगा यह 40 वर गया और यह क्या होगा आठ चौबीष अाठ चक बं さ उगया और 8.40 हो गया, 9.36 हो गया, बट्टे 5 हो गया, और ये आपका माइनस हो गया, 8.24 और 24 का दो में करेंगे, तो 48 हो गया, ठीक है, ये 48 हो गया, ये 5.35 हो जाएगा, और ये 2 हो जाएगा, 7.2 हो गया ये आपका, क्या हो गया, ये आपका 7.2, अगर आपको 48 में से 7.2 हटाना है, तो सीधे-सीधे आप मानलो 40 हट रहा है, ठीक है, सीधे-सीधे क्या मानोंगे, 42 हट रहा है, 42 आप एक तरीके से रोखो, पताते हो, ये देतो, ये कितना हो जाएगा, ये है, आप मानस करना है, आपको, मानस करना 48 से, तो आंसर तो मानस में ही आएगा, आप सीधे-सीधे 8 मानोंगे, तो 40 बचेगा, लेकिन 8 नहीं था, कितना था, पॉइंट 8 और आजाएगा, मानस करना 40.8 आजाएगा, क्यों, क्योंकि 0.2 था, अभी हमें 0.8 है, हमने ज़्याद अगटा दिया, तो 0.8 हमें यह जोड़ना पड़ेगा, ये ही तो होती हैं, calculation disorder यह होती है, आपको कोई घनाब दी रखा है, घनाब में आपको क्या दी रखा है, लंबाई, चोड़ाई, उचाई का अनपाद दी रखा है, तो ये हो जाएगा, 4, 3, 5 हो जाएगा, ठीक है, ये आपकी L हो जाएगी, ये आपकी B हो जाएगी, ये आपकी H हो जाएगी, L, B, H का अनपाद आपको इस सरीकी से दी रखा है, आप इसमें X लगा सकते हो, तो ये 3X हो जाएगा, ये 5X हो जाएगा, ठीक है, आपको उसका योखल दे रखा है 144, आपसे पूछा है, घनाब का पूर प्रस्ठी छित्रफल क्या होता है, पूर L, B, PLUS, B, H, PLUS, H, H, L, ये होता है, इसका जित्रफल होता है, पूरा, आपको सब का सम करना है, आपको पता है, घनाब है, तो इनकी 4-4, सब जितनी भी लंबाई है, 4-4 होगी, तो हम क्या कर सकते हैं, 4 को पमल ने सकते हैं, और हमने सोचा कि हर कुछ 4-4 है, पर टोटल 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ये 12X आजाएगा, और ये आजाएगा किसके बरावर, 144 के बरावर आजाएगा, यानि कि जो X की बैल्यू हो जाएगी, जो X की बैल्यू होगी, वो 3 हो गई, अगर X की बैल्यू तीन है, तो अगर हमको टोटल पूछा है उधर उपर, हम सको ऊपर ही लिखे, ठीके देखो, ऊपर लिखते हैं, तो ये हो जाएगा 2, पर आप एक बात बताओ, इसका इसमें multiply करोगे, इसका इसमें करोगे, आपको इसी तरीकी से तो साइड निकालनी है, आप एक बात बताओ, आपको क्या पता है ना, सब में X स्कीर बार बार आएगा, जैसे क आपने 2 है, X स्कीर को बाहर अगर मैंने common लिया, मैंने 3 का स्कीर किया, मैंने 9 बाहर लिया, तो के साथ, अब मैं कहूँ कि 4-3-12, ये 12 हो जाएगा ना, इस बारे के साथ X स्कीर भी आना था, पर वो मैंने common लिया सब के लिए, अब आप BH को देखो, BH क्या हो जाएगा, ति 5 7, 8, 9, ये भी है, 6, 7, 9, 10, ये भी है, सब है, मतब 9 की divisible, तो अभी हमें पूरा find करना पड़ेगा, 5, 6, 7 हो जाएगा ये, अब समझ में आ गया ना, कि कब चेक करते हैं, अगर हमें दिख गया ना, कि 1 से जादा 6, 7, 9, 2 में 9 का divisibility लग रहा है, तो हम इतनी जल्दी इसके conclusion पहुंच सकती, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें क्या करना पड़ेगा, हमका proper multiply करना पड़ेगा, 5 हो गया, 6, 7 हो गया, 1, 2, 3, 4, ये कितना हो गया, 47 हो गया, ये कितना हो गया, 47 हो गया, अब 866, 6 आएगा, तो आप देखो ये तो हो नहीं सकता ठीक है यह कितना होगा 47 18 का इसम 47 मुल्टिप्लाइए करें लो 18 और 47 करने का तरीका क्या है पांच शे पांच केरी चला गया यहां साथ आ जाएगा चार आड़ बाती तीन दू हो जाएगा दो चार हो जाएगा यहां चै और यहां हो जाएगा चार और यह गए चार और चार यह 846 हो जाएगा कितना हो जाएगा 846 846 आपका आंसर हो गया 846 आप इसका मुल्टिप्लाइए कर लेना यहीं आएगा ओकी आपको पता पढ़ चुका है हमने पहले डिजिटल सम को भी करने की कोसिस की जो हमारा उसे काम नहीं बना फिर हमने लांस डिजिट को देखने की यूनिट डिजिट को भी देखने की पोसिस की हमारा काम उससे भी नहीं बना फिर हमने कहा कि आप सीदे हमने उसको मुल्टिप्लाइ कर ले कितनी बड़ा काम था आगे बढ़ते हैं आपको दे रखा है कि 90 km पर आर की चाल से चल रही एक र्यल गाड़ी एक बिजडी के खंडे को को 18 second में पार करती है तो हमने कहा कि अग पूछ ए प्रेट फॉर्म को वही र्यल गाड़ी प्रेटफॉर्म को 65 second में पार करती है तो प्रेट फॉर्म की लंबा ही करने पर, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नपभा करेंगे और हम क्या करेंगे, Switch यदि क्यों है हमें प्रेट कोम की लिए क्या लिखा है, हम क्या लिखेंगे, ठीक है, तो तीडी हो गया, और आपका 18 second ये रहा है, अब सबसे पहली बात मीटर में आंसदी रहा है तो हमको 90 किलो मीटर पर आर्जू दे रखा है उसको मीटर पर सेक्ट में चेंज करना पड़ेगा यह हो जाएगा 5 और यह 18 हो जाएगा और यह आपका 18 मल्टिक्लाई में चला जाएगा यह TD हो जाएगा अब यह क्या हो जाएगा ठारे से ठार कट गया यह 450 आ गया क्या आ गया 450 टीडी की लंबाई आ गई यानि की ट्रें की लंबाई आ गई आपको क्या पूछा है खंबे को यह 90 हम जब चलेगी दूरी तो खंबा तो दूरी पैने प्लेटफर्म तो नहीं अपनी स्पीड है प्लेटफर्म की कोई स्पीड तो नहीं है ट्रें की स्पीड है तो 90 ही रहेगा स्पीड अपकी 90 रहेगी आपको पता है कि हमको 500 verste る से मेटलिप्लाइ करना पड़ेगा और यह 450 आ जाएगी td तो किया हो आपको दिखा देते हैं इसको 65 seconds है अब आपको platform के लंबाई ही find करनी है तो आप देख सकते हो आप देखे ये कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा ये 25 हो जाएगा 25 को आपको 65 से multiply करना बढ़ेगा और 450 प्लस जो PD है वही रहेगा पीड़ी अकेला रहेगा तो क्या करेगा 450 को उधर भीज़ देगा तो 25 65 का सबसे पहले multiply करना है आपको क्या है 25 5 और 2 10 30 30 40 और 2 4 6 12 13 14 15 16 16 25 जो आगया माइनस के 450 करना पड़ेगा ये होगी PD की value आप देखो 5 आप इससे 5 से 0 जाएगा 5 आप देखोगे कि अब हमारा 2 में से 5 गया 12 में से 5 तो 7 आजाएगा और यहां पर आपका एक कम हो गया ये हो जाएगा 5 में से 1 और 1 1175 और यह आजाएगा मीटर में यह PD है आपकी PD की अगर value 1175 दे रखी है तो आप question पर चलिए आपको क्या option को 1175 दे रखा है 1175 आपका दे रखा है fourth option तो यहीं आपका answer हो जाएगा हमें प्रेटफॉर्म की लंबा ही तो पूछी थी ठीक है आपको दी रखा है कि एक निश्यद बार्सिक प्रत्सत बार्सिक दरपर पांच वर्स के लिए हमने कोई भी अपना पैसा इंवेस्ट किया और उसको परिपक्त वाग परिपक्त के वाग में समझ रहे हो ना कि जो रासी कंप्रीट हो जाती है एक टाइम के बाद उतने में इतना कितना मिलता है उस तरीकिसे इसने परिपक्त वाली लेंग्विज यूश कर रखी है ओके सबसे पहले आपको दे रखा है आपको दे रखा है कि 5 एयर में यही रासी 989800 करकी है मतब इतनी दे है और यही 10 एयर में 10 एयर में कितनी है आपको है दो 6,000 तो आपको पूछा है कि बारamura lon versión 2,600 ब्याद केजी है आपको क्या पूछा है तो आप को कि तो आप से आपको 5 साल के डिफेञ्ज के कितने पैसमें अंतरा आया आपने कहा कि na यन Om तो double zero यह आजाएगा और यह हो जाएगा आपपकाड यहाँ आएगा तो 16 में से 8 तो 8 आजाएगा ठीक है और यहां 11 बचेगा 9 10 11 2 हो जाएगा two eight double zero हो जाएगा five year के लिए one year के लिए आपका कितना हो जाएगा 25 पचीस और कितना बचा 9800 था मतब आपके पास पैसे इतने बन गए और उस पे ब्याज इतनी मिली तो 2 कितना बचा ये 7000 बचा के नहीं बचा मतब 9800 में से 2800 घटाओ गए तो 7000 बचेगा तो पी कितना आ जाएगा 7000 आ जाएगा 7000 आपका पी आ गया उस पर आपको एक साल में आपकी रेट क्या होती है रेट आपकी होती है कि आपको एक साल में जितना पैसा मिल रहा है प्रिंसिपल पर वही आपकी रेट है तो ये हो जाएगा 100 आपको देखो 0 से 0 कट जाएगा 0 से 0 0 0 786 यानिकि 8% यानिकि रेट आपकी कितनी आ गई एट परसेंट आ गई आप इससे शॉर्ट नहीं होगा ना आप तो बहुत शॉर्ट चल रहा है लेकिन मैं फिर भी कहूंगी किसी बच्चे का लॉस हो रहा है अगर इसको लग रहा है इतना शॉर्ट मुझे नहीं समझ में आ रहा तो मैं लॉंग कराऊंगी फिर आप के लिए बन कराऊंगी फिर क्यों कि क्योंकि जैसागर मैंने बताया कि लॉंग कराने से किसी का लॉस नहीं होगा पर शॉर्ट कराने से किसी का लॉस हो सकता है आगे बढ़ते हैं आपको दे रखा, यह बहुत अच्छा question है, मतब बहुत अच्छा है, इसको important mark कर लो, बाकि आप इसको लगा, मेरे लगाने के बाद आप इसको जरूर लगाना, जिन questions को मैंने बूला है, अच्छी questions है, आपको लिख लेने हैं, पर आपको लगाने जरूर है, वो questions, यह देखे कि दो संख्यां का लगुतम समाबर्तक और SCF, 20 गुना है, यानि कि जो LCM है न, वो SCF का क्या है, SCF का 20 टाइम्स है, यह 20X हो जाएगा, अगर SCF X है, इसका 20 टाइम्स है, तो आपसे पूछा है, लगुतम समाबर्तक और मेरे समाबर्तक का योगफल 504 है, यानि कि 20 और 1 कित 24 है, यानि कि संख्याएं क्या होंगी, आप कहोंगे संख्याएं मेरे 1 टो 24, A हो जाएगी, और 1 हो जाएगी, 24 भी हो जाएगी, ठीक है, आपसे का है, संख्याओं का अंतर क्या है, 24 दिया हुआ है, तो एकर 24 A minus 24 B करोगे, तो वो आ रहा है 24, यानि कि A minus B की value कितनी दे रख आप देखो अच्छा अगर संख्याओं का मैं अगर LCM की बात करूं इस तरीके से हमारे पास यहां क्या आ रहा है LCM 20X आ रहा है 20X की वैलू हमने 24 फाइंट की है अगर मैं कमूं तो संख्याओं का इस तरीके से देखो इसका LCM में क्या निकालूगी आप को होगे मैं 24 तो पड़ेगा common है और A multiply B रखना पड़ेगा 24 से 24 कट जाएगा यानि कि A B की value 20 आ जाएगी आप को होगे मैं देको difference 1 आ रहा है A minus B का difference 1 आ रहा है और multiply 20 आ रहा है आपको अगर मैं कहूं कि A by A multiply B 20 है तो बहुत सारी form हो सकती है उसकी जिस तरीके से एक multiply 20 हो सकता है और 2 multiply by 10 हो स सकता है तो क्या आपको इस A minus B से कुछ hint मिले आपने का हा मैं A minus B से हमें hint यह मिली कि उनका difference 1 होना चाहिए तो 4 पांच का difference 1 है इसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि अगर इन दो संख्याओं का difference 1 है तो क्या हो सकता है हम कैसी दिख सकते हैं कि संख्या हमारी क्या होग युगफल ग्याद कीजिए तो क्या आपको प्रॉपर संख्या निकालने की जरुरत है आपको होगे नहीं हमें एक क्याद किवन है हमें पूछा है संख्याओं का यूग यानि कि एक तरीके से एक ही पहले चार हो गई और 24 हो गई और दूसरी संख्या 5 हो गई और 24 हो गई आप देखिए दूसर सोला आपका कौन सा ओप्षिन है दूसर सोला आपका फरस्ट ओप्षिन है यही आपका अंसर हो जाएगा ठीक है आपको देखिए एक गिविन है कौशन इसमें आपको पैन उठाने की जरूत नहीं है अगर आप शॉर्ट ट्रिक मांगते हो तो देखो बिलकुल पैन उठाने की जरूत नहीं है किसी कच्चा के 14 कच्चा का और 70 बजन 20 है यहाँ 20 हो जाएगा इस्टूडेंट है आपके 14 यहाँ कोई यह जाद कच्चा छोड़ देता है तो कच्छा का और सब बजन जो है वो दो हो जाता है तो class का जो average है वो दो कम हो जाता है यानि कि हर student से दो-दो कम हो रहा है अगर वो छात्र चला गया पहली बात तो उस छात्र का कम से कम 20 तो बजन होगा 20 kg तो होगा इस बात को अब नहीं मना कर सकते अगर उसका 20 होगा तो अगर जो 13 बच्चे बच्चे हैं उन सब का 2-2 kg लेके चला गया उने तो खुद का 20 तो था ही 2-2 kg सब का भी ले गया है तो यानि कि 26 यानि कि kg बजन ले गया हो तो 20 और 26 कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा यानि कि उस बच्चे का बजन था वो 40 था तो इसमें कुछ नहीं करना था आपको इसको ये mind calculation कर सकते थे एक बर और क्रियर करा देती हूँ कि 14 बच्चे थी उनका उसका 20 था एवरेज उनका 20 था और एक बच्चे चला गया तो यानि कि उसका बजन 26 केजी और था तो 46 केजी था ठीक है ये बहुत अच्छा कॉश्चन है आपको पता है तो आपको भर-बर के कॉश्चन आएंगे जितनी प्रैक्टिस हो सेके इस चैप्टर की आप पूरी प्रैक्टिस कर लेना अच्छा easy आए, tough आए, it doesn't matter बट आपको इस questions में रहेंगे ठीक है questions करते है क्या मैं इन चीजों को ना बोलूँ आपसे बीच बीच में तो ये class बहुत बुरियत नहीं हो जाएगी जैसे एक बच्चे का comment आया था class में बातें तो भाई क्या करें, मतलब class में questions कराएंगे, थोड़ी बात बातें हो सकती है ना, लाइक में एक घंटे का, डिडड़ घंटे का अगर कोई lecture ले रही हो तो ये बुरियत आपको नहीं होगी कि अगर हम थोड़ा भी interaction ना करें देखो, सुधीर और आरब से 4.5 गोना कारे कुशल है यानि कि सुधीर आरब से ज्यादा कारे कुशल है यदि वो एक साथ कारे करते हैं तो वे किसी कारे को आठ दिन में पूरा कर सकते हैं, कितने दिन में आठ दिन में कर सकते हैं, तो आरब अकेला तो सुधीर आरब से, तो आरब नीचे वाला हो गया, क्योंकि से की बात हो रही है, उस सुधीर 9 हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे हैं, सुधीर की जगे ऐस दिखेंगे, यह सुधीर है, यह 9 हो गया, आरब 2 हो गया, दोनों मिलके 8 दिन में कारे करते हैं, अगर इसी एफिसिंसे से काम करते रहें, तो 9, 10, 11, यानि कि 11 यूनिट पर डे के हिसाब से काम करेंगे, तो 8 दिन में काम कर लेंगे, यानि कि जो टोटल वर्क आएगा, वो 88 यूनिट आ ज काम को, आरब अपनी एफिसिंस से करेंगा, जो कि है 2, तो कितना आ जाएगा, अच्छा वाली से, यानि कि आरब करेंगा, अच्छा वाली से, सुधीर क्या करता, 88 यूनिट करता, आपको दे रखा है कि रभी हैदरवाद से दिली जाता है, हैदरवर्दो दिली की बीच की दूरी है आपकी बारेसो, आपको हैदरवाद यहां दे रखा है, और डेली दे रखी है आपको ये, उसकी बीच की दूरी आपको दे रखी है, यह आपकी डिस्टेंस दी रखी है आपसे पूछा है कि वह 25 दूरी पैदल ते करता है 25 परसेंट तो पैदल जाएगा तो 25 परसेंट को कबर कर लेगा फिर हवाई यह किसे जा रहा है second number पर आपसे फिर रेल गाड़ी की दूरी दे रखी है बस में जा रहा है 30 परसेंट बस से 15 परसेंट रेल गाड़ी से और सेज दूरी हवाई जहार से जा रहा है तो आपसे पूछे हवाई जहार से कितनी दूरी ते करेगा तो सबसे पहले हमें percentage पता करना पड़ेगा कि हवाई जैसे कितना percent जा रहा है उसके लिए हमें सब का पता करना पड़ेगा अब bus से कितना जा रहा है? bus से जा रहा है वो आपका पैदल 30 पैदल है आपका वो 25 पैदल 30 परसन बस 30 परसन बस और आपका 15% train, train का कितना है, 15% है, total कितना % हो गया, यह सो में से, 25 और 30, 35, 55 और 15, 60, 70, यह total आपका 70 unit हो गया, 70% हो गया, तो बचा कितना, आपको हवाई जहाज से जाने के लिए कितना % बचा, आपको हवाई जहाज है, हवाई जहाज से जाने के लिए कितना है, 30% बचा, 30% बचा, 100% distance है 100% distance को वो कैसे कवर कर रहा है वो इतनी है 100% distance तो 1% distance कितनी होगी 1200 अफ 100 हो जाएगा अगर मैं कहूं कि 30% जो कर रहा है कवर वो कितना होगा आप को वे 30 से मेंट प्रेकरना होगा ठीक है यह 0, 230 बारे यह 360 km गोले को कवर करेगा इससे हवाई जास से कितना करेगा 360 km को कवर करेगा 360 km को कवर करेगा हवाई जास से समझ में आ गया ना आपको पैदल दे रखा था पैदल बस और ट्रेन टोटल था 70% इस सबसे पैदल और बस बस और जो ट्रेन से जा रहा था वो 70% जा रहा था बचा डिस्टेंस कितना बचा 30% बचा जब 100% 1200 है तो एक परसेंट की बेरी 12 आ गई और 30% को कितना हो गया 360 तो 360 km को किस से कवर करेगा हवाई जास से कवर करेगा आपको एक मैदान के ब्रत्तकार रेसिंग ट्रैक बना जोटाहिए यह है आपका इसको एक और सोरकल बनाते हैं आपको तो 느न्धाळ है कि एक ब्रत्त-कार रेसिंग बनाया गया कि इस देहती परक्यातिक पर तर ना टर्क पर्दिक के इसका मतलब यह है आपका, यह है आपका r, ठीक है, एक small, अब यह है, आपका small r कितना होगा, यहां से यहां तक small r हो गया, आपको यह जो रास्ता है, आपको रास्ता जो हो क्या है, रास्ता जो given है यह, तो यह क्या होगा, capital r minus r हो गया, नहीं हो गया, r minus r हो गया, आपको यदे रेसिंग के बाहयो अंत्रिक परदी का अंतर 30 है, तो इसका मतलब है कि जो परदी का अंतर 30 है, तो रेसिंग के चोड़ाई ही ग्यात किजिए, तो क्या r minus r नहीं होगा, आपको होगे हमें, तो देखो, 2 pi r क्या होगा, बड़ा वाला minus 2 pi r क्या होगा छोटा वाला circle इसकी ही तो अंतर आपको 33 दे रखा है अब इसको short कैसे करोगे 2 pi common ले लोगे 2 pi common ले लिया capital r minus r बचा इसकी ही value आपसे पूछी होई है यह 33 हो गया आप क्या करोगे r minus r जो है वो 33 तो हो गया 2 गुणा 22 बटे 7 है तो 7 यहां आ जाएगा और 2 गुणा 22 नीचे आ जाएगा क्या हो जाएगा 2 गुणा 22 हो जाएगा यह आप क्या कर सकते हो यह 3 कर सकते हो यह 2 कर सकते हो यह 21 बटे 4 हो जाएगा और यह 4 पनब 20 1 और 4 यह कितना हो जाएगा 5 सही 1 बट्टे 4 हो जाएगा यह क्या हो जाएगा 5 सही 1 बट्टे 4 5 सही 1 बट्टे 4 यह आ जाएगी आपकी value किसकी है इसकी 5 सही 1 बट्टे 4 यह आपको option है ठीक है क्योंकि आपको क्या पूछा था एक बर और explain कर देते हैं इस question को आपको दो परदियों का अंतर 30 थी दे रखा था R-R की value आपको 21 upon 4 given है मतब solve हो के आ गई अब आप क्या कर सकते हो इसमें आप क्या कर सकते हो इसको solve कर सकते हो तो 5, 5 है एक बट्टे 4 आपकी value आ जाएगी Next question पर आते हैं किसी गोले का प्रस्ठी चेतरफल आपको यह दे रखा है प्रस्ठी चेतरफल यह दे रखा आयतन पूछा है तो गोले का प्रस्ठी चेतरफल क्या होता है 4 pi r square होता है गोले का प्रस्ठी चेतरफल जो कि है 61600 आपको r square की value find करनी है तो 21600 और चार पाई है बाइस वट्टे साथ यानिकि साथ तो उपर जाएगा और बाइस कुड़ा चार यहां आ जाएगा तो कितना आ जाएगा यह आप इसको सॉल्ब करोगे तो यह चाद उनियाड चाद उनियाड यानिकि 88 आ जाएगा और 88 का 7 से मिल्टिप्लाइ करोगे तो यहीं आ जाएगा 216 और यह हो जाएगा 616 क्या होगा 616 इससे कितनी बार कट गया यह आगया आपका 700 यह आप 49 आगया यानिकि यह आपकी आर स्केर की वेल्यू है तो आर की वेल्यू कितनी हो जाएगी 70 पर यह सेंटी मीटर में है आपको क्या पूछा है क्यों मीटर में पूछा है तो आप इसको मीटर के लिए क्या करोगे 70 बटी 100 करना पड़ेगा आर 70 बटी 100 करना पड़ेगा अभी आपका मीटर में आ चुका है तो 7 बटी 10 आ जाएगी वेल्यू साथ बट्टी दस वैल्यू किसकी हो गई है साथ बट्टी दस वैल्यू किसकी हो गई है साथ बट्टी दस वैल्यू आपकी आर की हो गई ठीक है आपको आयतल पूछा है आपको पूछा है आयतल आयतल कितना होता है 4 upon 3 5 आर क्यो तो कितना हो जाएगा, 4 upon 3, 22 बट्टे 7, R की बेलू 7 बट्टे 10, और ये इस तरीकी से 7 बट्टे 10, 7 बट्टे 10, ठीक है, ये आपका हो गया, अब आपको किस तरीकी से फाइंड करना है अपना ये, आप क्या करोगे, 7 से 7 कट जाएगा आपका, और ये 3 नहीं यहीं रह जाए जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ये 88 हो जाएगा, ये 49 हो जाएगा, अब इसको आप 1000 से डिवाइड दे दोगे, अच्छा ही बताओ, खावजन से तरवा, आर्टी दोचार, देखें, काम कीजिए, उप्शन्स में चलते हैं, इसको भी हम उप्शन्स से निप्टालेंगे, अगर हो सके तो, देखो, उप्शन्स में एक चीद देखो, 4, 3, 1, 2, 4, 3, 1, 2 समय आ रहा है, इसका मतलव आप एक चीज़ समझ सकते हो, कि मल्टिप्लै करके तो 4, 3, 1, 2 ही आएगा, ठीक है क्या आएगा, पर हमको और चीज़े क्या डीटिल है, जो हमारे पास है, इसका मल्टिप्लै करेंगे तो, 4, 3, 1, 2 ही आएगा, पर 1000 है तो यहा मैं अगर दे रखाता, कि 4, 3, 1, 2 ही आप्शन में है, तो मल्टिप्लै करके तो यही आना था, पर हमने किसी से फाइदा उठाया, हमने इस 1000 का फाइदा उठाया, और हमने इसी रिपॉंट को यहां बगाया, आप देखो, किसी आप्शन में क्या पॉइंट 3 के बाद है, इस इसमें भी 3 था, और यही आनसर सही है आपका, ठीक है, यह हो जाएगा, आपको एक गिविन है, एक मिक्षर, जिसमें आपको दूद और पानी, 3-2 अनुपाद में, दूद और पानी वाले द्रग की, 2 लीटर मात्रा को, 2 ratio 3 के अनुपाद में, दूद और पानी वाले अन्य द्रग की 3 लीटर मात्रा मिलाया जाता है, तो आपको सबसे पहले, अगर मैं कहूं, milk क्या है, और water क्या है, आपको minimum 3 ratio 1 है, इसमें, इसका total 5 आ जाएगा, और इसकी value क्या दे रखी है, 2 लीटर दे र value, ठीक है, ये कितना होगा, ये 6 वट्टे 5 हो जाएगा, और ये 4 वट्टे 5 हो जाएगा, अब ये है first की बात, दूसरी एक और हमें value is given है, अगर हम दूसरा solution देखें, उसमें क्या है, 3 लीटर है, और 3 ratio 2 था, वो 2 ratio 3 हो जाएगा, ये 3 ratio 2 है, ये 2 ratio 3 है, 2 ratio 3 के 3 लीटर मात् है, और पूच्छा क्या है, नय मिस्रट में दूद और पानी का अनुपात क्यात कीजिए, यानिकि इन दोनों को जोडने के बाद जो आएगा, और नय मिस्रट आएगा, तो पहले तो हमालगलग मिस्रट को देख लेते हैं, ये 3 था, तो ये 2 ratio 3 हो जाएगा, ये भी 5 ही आप इसको थोड़ा से solve करोगे, तो क्या आजाएगा, ये आजाएगा आपका 6 upon 5, ये क्या हो जाएगा, आपका 9 upon 5, आपको दूद दूद को जोड़ना है, और आपको water water को जोड़ना है, तो आप किस तरीक से दिखोगे, 5 तो दोनों में आ रहा है, LCM लोगे भी, तो 6 upon 5 क हो जाएगा, आप उसको थोड़ा से उपर चलेंगे, तो देखो कि ये 9 upon 5 है, और उपर क्या होगा, कितना दे रखा है, 4 upon 5 दे रखा है, 9 upon 4 कितना होगे आपका, ये 13 बट्टे 5 होगे, आप देखो कि 5 से 5 हट जाएगा, तो 12 ratio 13 आजाएगा, ये ही आपका answer आजाएगा, आ नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं, इसंड रूपेस के साथा है, तो सबसे पहले हमें इसंड आज जिए 30 कईटी कितने देर रखी है, इसकी है 30 किलो चावल ले रहा है, तो क्या कर रहा है, वो कितने पर ले रहा है te Lucky, 10 पर कितने रहा है, ये 28 रूपीर केजि के साथा ये कोश्चन पर क्याजी, और ये 59 होगे आपसे दे रहा है, तो आपसे पूचा है कि इसको 28 पर kg audio किसाब सेसब को बेचना चाह रहा है, 28 पर kg ك इसाब से सब को बेचना चाह रहा है, तो बताईए कि कितना उसको लाभ यहान Proseक्रानी होगी, आपको इससे 0 से 0 कट कर दो गया quantity को छोटा करने के लिए short trick में क्या कर रही हो आप इसके लिए आप 0 से 0 कट कर रही हो 3 से इसका करोगे तो 90 आजाएगा अब 4 से करोगे 4 दूनी 80 और 4 दूनी 80 और 4 32 80 और 32 से 112 हो जाएगा यहां पर आपका साथ आजाएगा क्योंकि यह 3 है यह 4 है 7 हो गया सादुनी 14 140 756 और 5 और 78 56 और सादुनी 14 15 13 13 यह 196 आगया यह आपका कितना आजाएगा यह आपका आजाएगा 90 और 100 यह कितना 202 आजाएगा टोटल करके और 196 पर उसको बेचना है तो क्या उसको profit हो रहा है या loss होगा आपको होगे मैं उसको क्या होगा उसको सबसे पहले तो loss होगा यह तो हो नहीं सकते थे 2 answer आप देखोगे कितना difference आया यह difference आया आपका 96 यानि कि 4-5-6 यानि कि 6 का difference आया 202 पर आया और 100 करोगे आपको 100 का यह 2 times है ना almost वो 2 times है 2 से 6 जाएगा तो 3% 3% आपका आज आएगा हमने 100 से 202 था 200 के आसपास था तो 2 बार कट कर दिया तो हमें पता पढ़ गया कि हमें 3% की हानि होगी इस से ठीक है इस session को हम यहीं खतम करते हैं अगले session में मिलते हैं हम तब तक जुड़े रहेगा और प्लीज थोड़ा से समझने की कोसिस कीजिएगा कि इनसान को थोड़ा time दिया जाता है और मैं अपने हिसाब से अपना best करने की कोसिस कर रही हूँ तो तीर बढ़ने रहेगा और मेरा moral high ही कीजिएगा धन्यबाद